जिला एवं सत्र न्यायाले चमबा परिसर में 11 सितंबर को राष्ट्रिय लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा यह जानकारी देते हुए जिला विधिक सेवा प्राधिकरन चमबा के सचेव पंकज गुपता ने बताया कि राष्ट्रिय लोक अदालत में विभिन मामलों का निप्तारा समझोता के आधार पर किया जाएगा इस दोरान अपराधिक कंपाउंडेबल अपराध इनाय एक्ट के मामले धन वसूली के मामले आधी पर सुनवाए कर निप्तारा किया जाएगा इसके अतिरिक्त सगक दुर्घटना क्लेम के मामले, श्रम विवाद के मामले, विजली और पानी के बिल्प वैवाहिक विवाद, भूमी अधिग्रहन के मामले, वेतन और भत्तो और सेवानिव्रिती से संबंदित मामलों की सुनवाए कर निप्तारा होगा उन्होंने यह भी कहा कि जो मामले न्यायाले में अब तक डायर नहीं हुए है, लोग अदालत में उन मामलों का भी निप्तारा किया जाएगा कोई भी इच्छुप्यक्ति यदि अपने मामलों का निप्तारा करवाना चाहता है तो वह 4 सितंबर से पूल जिला विदिक सेवा प्राधिकरन कार्याले चमबा में सादेक आगज़ पर आवेधन कर सकता है नमस्कार, मैं आज आपके बीच जो हमारे जिला चमबा में नेशनल लोग अदालत है योज़ित की जा रही है उनके विश्य में अभगत करवाने के लिए उपस्तित हुआ हूँ हूँ हमारी एक लोग अदालत इसी महीने 28 तारीक को जुरीशल कोर्ट कंपलेक्स चमबा जब दुईजन डल्होजी में हमारे कोर्स में और तीसा कोर्स में होगी जो मोटर विकल्स एक्ट से रिलेटिड होगी यानि कि जिनके मोटर विकल्स एक्ट के चालान गाडियों के चालान माननी अदालतों में लंबित हैं पैंडिंग हैं वो किरिप्या 28 तारीक से पहले जाकर माननी अद्मियालिया में जाएं और उन केसों का निर्टारा करवाएं उसमें आपको यह फैदा होगा कि सबसे जादा कि जो हमारा मोटर विकल्स एक्ट है वो रिपील हो चुका है अमेल हो चुका है आप फाइंस बहुत जादा हो गई है और जो पुराने ही कमपाउंडिंग फी जो पहले कमपाउंडिंग फी थी या पहले फाइंस थे उसी के अधार पर वो डिसाइड किये जाएंगे सितंबर को जिला चम्ला में हम आयोजित कर रही है ग्यारा सितंबर को जो लोक अदालत है उसमें वो केसिस भी लिये जाएंगे जो अभी मानिये अदालत में नहीं गए हैं जिनको हम प्री लिटिगेशन केसिस कहते हैं तथा वो के केसिज भी लिये जाएंगे जो माननी ए अदालतों में लंबित हैं यानि कि पेंडिंग केसिज पहली बात तो यह हमारे जान लेना जुरूरी है कि प्री लिटिगेशन केसिज क्या होते हैं उसका मतलब कि मान लो कोई एक पारटी दूसरी पारटी के खिलाफ अदालत में जाना चाहती है कोई case करना चाहती है या कोई dispute है तो वो अदालत में ना जाकर सबसे पहले वो सधान कावज पर अपना dispute जो दूसरी party के साथ dispute है वो लिखकर हमारे विभाग में दे सकती है जिससे हम दोनों parties को बुलाएंगे और दोनों parties का फैंसला करवाया जाएगा और उस फैंसले को कानूनी रूप 11 सिटमबर को लोक अदालत में दे दिया जाएगा इन cases को बोलते हैं pre-litigation cases इन cases से फाइदा ये होता है कि आपको मांगी अदालत में जाने की जूरत नहीं पड़ेगी आपका समय बचेगा आपका पैसा बचेगा और आपके रिष्टे खराब नहीं होंगे एक दूसरे से जो हमारे pending cases हैं चाहे वो फोसदारी हो चाहे वो दिवानी हो दिवानी case सभी उसमें आ सकते हैं चाहे recovery के cases हैं matrimonial disputes हैं या लिए के जगड़े हैं यानि की और criminal जो compoundable यानि जिन में cases में समझोता हो सकता है वो लोग अदालतों में लिए जा सकते हैं वो cases भी आप 11 सितंबर की लोग अदालत के माध्यम से फैंसला करवा सकते हैं कई बार क्या होता है कि मिया बीवी का पती पत्नी का आपसी छोटा सा dispute होता है जिसके चक्रों में जब वो अदालत में चले जाते हैं तो उनके कहीं साल निकल जाते हैं परन्तु यदि वो जिला विदिक सेवा प्राधिकन को अपना dispute लेकर आएंगे चाहे हो पती लेकर आए चाहे पत्नी लेकर आए तो हम उनका dispute प्री लोक अदालत यानि प्री लिटिगेशन केसिस के माध्यम से हम उनका 11 सितंबर तक ही उन केसों का निप्तारा करवा सकते हैं बाकि जिनके जो चेक बाउंसिस के केसिस हैं, नेगोशेवल इंस्टुमेंट सेक्ट के केसिस चाहे वो अदालत में pending हैं, चाहे वो अभी अदालत में जाने वाने हैं, कई लोग क्या होता है, जी चेक बाउंस हो जाता है तो नोटिस देते हैं, नोटिस के बाद अदालत में जाते हैं, तो अदालत में जाने से पहले भी आप प्री लिटिगेशन डिस्प्यूट हमारे पास लेके आ सकते हैं ताकि हम उनका फैसला करवा सके हैं जो केसिज आपके दो लाग से कम खास कर जिनमें चेक कीमत दो लाग से कम हैं वो सभी केसिज लोक अदावत में लगाये जा रहे हैं उसका उदेश्य यह है कि पार्टी का संजोता करवाया जाए कि दो लाग रुपया चेक का है तो चेक का पैसा तो देना ही है तो वो किष्टों में दिया जा सकता है तो इस हिसाब से किष्टों का एक एगरिमेंट बन सकता है कि हम ऐसे पैसे दो लाग रुपया देए जिससे आप का केस में टाइल भी कमिन लगेगा जुल्दी फैसला हो जाएगा और अदालतों का भोज भी कम होगा मैं आशा करता हूँ कि जो हम 11 सितंबर को लोग अदालत कर रहे हैं उसमें आप खासकर प्री लिटिगेशन केसिज यानि जो अदालत में अभी केसिज नहीं गई हैं वो डिस्प्यूट्स हमारे विभाग के माध्यम से जिला विदिक सेवब राहिकर्ण के माध्यम से सभारन कागज पर देखकर भी निप्टवाएंगे सिंपल डिस्प्यूट लिटके दें, दूसरी पार्टी का नाम पता लिटके दें, दोनों पार्टी इसको बुलाया जाएगा और फैसला करबाया जाएगा बहुत बहुत धन्यावाद, जैहिं, जैहिमाचल हिमाचल प्रदेश और चमबा जिला से जुड़ी विबिन जानकारियों को जानने के लिए देखते रहिए चमबा हलचल का यूट्यूब चैनल और फेस्बूप पेज हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सेक्राइब करे और फेस्बूक पेज और वीडियो को जरूर लाइक करे धन्यावाद देखते रहिए चमबा हल चल